जितना हमारा पंडाल है पंडाल तो हमें पूरा भरा दिखाई दे रहा है पीछे स्टरक तर लोग दिखाई दे रहा है मुझे और देखे दूर वो लाल गंचे वाले आरे और लाल टीशर्ड वाले हमें दिखा रहे हैं वहां तक मैं देख सकता हूँ यहां यह पंडार नहीं है और पंडार के बहार तप्ती हुई दुटहरी में सूरच बिलकुल आजमान के उपर है, सर के उपर है हमारे बाही तरब भी बाही तरब भी जो कि फोड़ा दार गंशा लगा कर दुटहरी बजा सकते हैं वो बजाए तीन सो तक मैं जन सहलाब देख रहा हूँ और ये जन सहलाब परिवर्तन का है और बीजे पी को हटाने के लिए है मैं जामता हूँ कि बहाद दिन से हमारा आपका जोश और उप्सा और हमारे अंदर कुछ करने की इश्चा बड़ी हुई है लेकिन ये बोर्ट की तारीक तक बचा के रखिये ये जो बल्ली तूट जाएंगी तो हमारी आपकी खरब खराब निकल जाएगी ये जो मैं देख रहा हूँ मैं देख रहा हूँ कि हात में संती है संती हमारे कुछ साथियों के पास संती है ये जैसे गारंटी जो दे रहे हूँ उनके लिए संती है ये संती से गारंटी वाले जाएंगे मैं उपर भी देख रहा हूँ कि जहां हमारा स्ट्रस जुड़ रहा है मुझे नहीं लगता कि तुम साइंस स्टुडेंट हो ये अभी हमें पांच दिखाई दे रहे हैं अगर साथ हो गए तो साथों के साथ नीची आ जाएंगे पांच तक तो ठीक हो तुम मताना उदर काली तीशाट तुम मताना न ये भी नीची आ जाएंगे संग में तुम्हारे इसलिए मैं आपका धनिवाद देता हूँ आभार पेकर करता हूँ ये जो एतिहासिक कारकम मैं देख रहा हूँ ये एतिहासिक कारकम ये जो जन समर्तन उस्था जोश ना केवल दरोगा सरोजी को जिताने जा रहा है बल्कि आजमगर की जनता दोनों लोग समाओं को रिकॉर्ड मतों से जिताने जा रही है आजमगर का इतिहास भी यही रहा है मैं आपको 22 का भी धनिवाद देता हूँ 2022 में आप सब लोगों ने मिल करके समाजवाणी पार्टी को दख की दख सीटें जितवा दी थी ये दख सीटें जीते थे वही छेतरे और जो दूसरे दल वाले हैं जो चुनाप्रचार कर रहे हैं मैं उनके भाशा सुरुणा उनकी भाशा सुरुणा हूँ जहां पहले चरण से चुनाप शुरू हुआ था और चुनाप लगातार आगे बढ़ता चला जा रहा है बाँच मएं चरण का चुनाप खत्म हो चुका है अब केवाद दो शरणों का चुनाव भागिया छटमा और साथमा मैं ये कह सकता हूँ पहले चरण से मैं चुनाव देख रहा हूँ आप देखिएगा जिस समय चुनाव साथ में चरण पर पहुँचेगा जनता का गुस्वानी साथ में आस्वान पर दिखाई देगा और इस बार जो कुछ भी ये अंगरिद बनाए हुए है बीजेपी के लोग जो कुछ उन्होंने अपनी रणनीद बनाई है इस बार उत्तव पदेश की जनता ने पूरा का पूरा सफाया करने का मन बनाया है अभी जो आकरे आ रहे हैं जो सुचना आ रही है उसमें केवल एक से लड़ाई में हैं हम लोग एक में लड़ाई में केवल वो क्यूटो और बाकी सब सीटें बीजेपी हाथ चुकी है आपने इनके नेताओं के बास्टर सुने होंगे वही पुरानी कहानी सुना रहे हैं पुराने जमाने वाली और वही गिसे पिटे डायलोग जो जनता सुनना नहीं चाती है जो गिसे पिटे डायलोग बीजेपी के लोग बोलना हैं उन गिसे पिटे डायलोग को कोई सुनना नहीं चाता है और इस बार जो जन्ता ने मन मना रहा है ये जो हमारे आपके PDA परिवार वाले लोग हैं ये PDA परिवार ही NDA को हराने का काम करेगा इस बार इनकी कौन सी बातें याद दिलाएं इन BJP वालों की हर बात जूटी निकली है इनका हर वादा जूटा निकला और पिछले दस साल का अगर इसाब किताब लगाएंगे तो BJP की ये सरकार जो दस साल चली है लूट और जूट के साथ चली है और इतना लूटा है इन्होंने के इन्होंने लूट लूट करके वो जो हमें और आपको वैक्सिन लगवाई थी वैक्सिन वाली कंपनी से भी पैसा बसूल लिया हमें आपको सबको जबरदस्ती वैक्सिन लगवादी ये जो हमारे खाकी परदी पैने वाले भाई लोगे करमचारी ये भी लगवादी नहीं चाहते थे कि वैक्सिन कंपनी वाले कह रहे हैं कि अब हम वैक्सिन बापिस ले लेंगे बताओ जो वैक्सिन सरीर में चली गई वो बापिस कैसे आईगी बता दो बताओ कैसे बापिस आ सकती है कम से कम हम बज गए हम लोगों वैक्सिन नहीं लगवाई है हम नहीं लगवाई वैक्सिन लेकिन जिरोंने वैक्सिन लगवाई होगी वो अगर साडिफिकिट देखेंगे तो बताओ साटिफिकेट देख करके बोर्ट किसको डालेंगे और सुना है जब से वैक्सीन का खत्रा पैदा हुआ है जो दिल्ली वाले है प्रधान सांसाथ उन्होंने अपनी तस्वीर साटिफिकेट से हट वा ली है साटिफिकेट से तस्वीर हट गई और बड़े बड़े शेरों में ये डबल इंजिन वालों ने बड़ी बड़ी होडिंग लगवाई है आजमगर में भी लगी होगी बड़ी बड़ी होडिंग दिल्ली वालों की डबल इंजिन वालों की नहीं लग पाई हैं वो जानते हैं कि दोनों सीटे सभाई जितने वाले से नहीं लगाई लेकिन और शेरों में देखो बड़ी बड़ी होर्डिंग लगाए हैं डबल इंजन वाले लेकिन उनका जो इंजन है वो पहले से गायव है एक ही जन और आपने देखा होगा आपको BJP का तालमेल बिगड़ गया है इनका तालमेल बिड़ गया है घालमेल चला है इनके अंदर है अंदर ही अंदर और एक दूसरे पर भरोसा भी नहीं कर रहे हैं ये जो दिल्ली और लखनों वाले हैं सुनने में आ रहा है इनका भी आपस में एक दूसरे का इंजिन टकरा रहा है इसलिए जिन लोगों ने वैक्सीन लगवा करके जान को खत्रे में डलवाया वही लोग हमारे आपके बाबा को भीम्रा अमिरजी के समिदान के भी पीछे पड़े हैं और ऐसा पीछे पड़े हैं के रहे थे चार सो पार याद है आपको जब शुरू चुना हुआ था तो चार सो पार लेकिन इस बार चार सो हार का जुनता नारा बजा रही है और ये चार सो पार को हम लोग बाद में समझ में आए ये जो चार सो पार का नारा है आप पड़े लिखे लोग हैं आप समझ लिए जो चार सो पार का नारा इनों ने दिया वो इसलिए दिया क्योंकि लोग सवा में जो सीटे हैं वो है पास सो तैतालिस और पास सो तैतालिस में अगर चार सो पार बीजे पी कह रही है तो बताओ कितनी सीटे जीतने जारी बीजे पी एक सो पास सो तैतालिस में चार सो पार कितनी सीटे हैं 143 और इसमार देश की 140 करोड जनता इनको 140 सीटों के लिए भी तरसा देगी इन्हों ने वादा किया था हमारे किसान भाईयों को किसानों की आए दोगनी हो जाएगी बताओ किसान भाई हैं यहां खेती बाड़ी करने वाले लोग हैं किसी की आए दोगनी होई हो तो बताएए ना आए दोगनी होई और नाई फसल की खरीदने के लिए को इंतजाम किया पैदावार की कीमत तो दूर लेकिन इनके कारकाल में लगातार लागद बरती चली जा रही है जो हमारा किसान गरीब है गाओं में रहने वाला वो जानता होगा खेती बाड़ी जब करने जा रहा है तो उसकी लागद बरती चली जा रही है और जो कर्ज है वो भी बरता जबा जा रहा है इदर आपने देखा होगा सुना होगा पड़ा होगा कि बीजेपी की जब से सरकार आई है इन्होंने बड़े बड़े उद्योगपतियों का बड़े बड़े कारोवारियों का जो माला माल लोग हैं उनका करज माफ कर दिया 25 लाख करोड इन्होंने अभी तक 10 साल में उद्योग पतियों का कर्ज माफ किया है और जब इन्होंने कानून बनाया तो कानून ये बनाया कि जिन लोगों का 5 करोड से उपर का कर्ज है उनका कर्ज माफ होगा लेकिन हमारे गरीब किसान गौँ में रहने वाले लोग उनका कर्ज लाखों में है इन्होंने लाखों का कर्जा माफ नहीं किया इन्होंने पांच करोड से उपर वालों का कर्ज माफ किया है हम अपने गरीबों को कहके जा रहे हैं जब से इंडिया घड़बंदन मना है, समाजवादी पार्टी, कांगेस पार्टी और अन्दर्द साथ आए हैं, ये तैय कर लिया है, कि अगर बीजे पीने बड़े बड़े लोगों का करज माफ किया है, तो चार जून के बाद, जब सरकार मनेगी, तो हमारे गरीबों का, किसानों का, गौंब रेने वालों का भी करज माफ होगा, जब ये 25 लाग कोड़ माफ कर सकते हैं, तो हमारे गरीबों का तो करज बहुत कम है, वो भी माफ होगा, जहाँ किसान इनके खिलाब खड़ा हो गया, गाओं के लोग खड़े हो गए, वही हमारे नौजमान जानते होंगे, इनकी सरकार में हर पेपर लीग हो गया, और हर परिच्छा इनको रद करनी पड़ गई, ये नौजमान बड़ी तैयारी करके गए होंगे, मेहनत करकर के पड़ाई की, और जब परिच्छा लिखी इनोंने, और घर लौटे तो पता लगा कि इनके परिच्छा रद हो गई, पेपर लीग हो गया, और ये नौजमान पड़े लिखें लोग, ये जानते होंगे, एक परिच्छा नहीं, अभी तक जितनी भी परिच्छा उत्तफ़े सरकार ने की हैं, साथ परिच्छाओं के पेपर लीग करा दिये, हमारे नौजमानों को जो नौकरी मिल जानी चीए तो नौकरी नहीं देपाई सरकार, और पेपर लीग के कारण, और जो पेपर रद हुए हैं, परिच्छाएं रद हुई, उसके कारण साथ लाग बच्छे उत्तफ़े इसके रह गए जिनको नौकरी नहीं मिल पाई, यही साथ लाग इनके परिवार के माबाब को अगर हम जोड़ दें, तो सोचिए कितने हुए सीन गुणा साथ लाग, एक करोड़ असी लाग, और यही एक करोड़ असी लाग जो प्रवाबित हुए हैं, परिच्छा रद होने की वज़े से, लोगस्वा असी से अगर हम भा आदे जनता पार्टी का हो गया, तो बताओ जिस पार्टी का केवल नौजमान जिनकी परिच्छा रद हुई, पेपर लिख हुआ, नौकरी नी पाए उनके माबाब को जोड़ करके अगर एक लोगस्वा में दो लाग पच्चिस लाग बोट कम हुआ है, तो बताओ इनकी सर ये नौजमान जो हमारे खेतों पर दोर करके और सड़कों पर दोर करके फौज की तयारी करते थे, पुलिस भर्ती की तयारी करते थे, पुलिस भर्ती का पेपर लिख हुआ कर नहीं हुआ, और ये जो फौज की नौकरी के लिए तयारी करते थे आप लोगस्ट, जो सड़क आजी पूर्द बलिया ये वो जिले हैं जहां का नौजमान तयारी करकर के सपना देखता था कि उसको पक्की बर्दी पहन करके देश की सीमा की रच्छा करने का मौका मिलेगा लेकिन इस सरकार ने वो पक्की नौकरी ख़तम कर दी अगनी वीर विवस्था ले आएं लेकिन हम अपने नौजमानों को कहके जा रहे हैं ये अगनी वीर वाली आदूरी अधूरी नौकरी इंडिया गट बंदन और समाजमा भी पार्दी कभी स्विटार नहीं करेगी सरकार बनेगी तो फौज की नौकरी भी बढ़ाएंगे और पक्की बढ़दी के साथ साथ पक्की नौकरी भी देने का काम नौजमानों का होगा नकेवल फौज में नौकरी बलकि तीस लाख सरकारी नौकरियां जो बीज़े पी ने नहीं दी वो इसलिए नहीं दी क्योंकि वो जानते देगी अगर सरकारी नौकरी दी जाएगी तो हमारे तमाम पीडिये परिवार के नौजमान और बच्चों को भी नौकरी मिल जाएगी इसलिए नौकरी नहीं दी और जो पेपर लीग हुए है आपको जान बूज करके पेपर लीग किये है इसलिए तीस लाख जो दिली की सरकार की नौकरी खाली है वो नौकरी दिलाने का काम भी नौजमानों को होगा आपको नौकरी दिलाने का काम हम लोग शुरू करेंगे अभी तो अगनी वीर वाली नौकरी फोज की चार साल की हुई है हम अपने खाकी बर्दी पहनने वाले भाईयों को साबधान करने आए हैं कि अगर बीजेपी वाले आगए तो अभी तो फोज की चार साल की नौकरी है हमारे खागी बर्दी पहनने वाले नौज़मानों के भी नौगरी वो तीन साल की कर देंगे इसलिए याद अगना मनीमन ये भी आपका साथ दे रहे है मनीमन साथ दे रहे है और कभी कभी ये बात मैं कहता हूँ तो पत्तकार साथ ही हमसे सवाल पूछते कि ये कैसे संबब है तो मैं उनसे पूछता हूँ कि बताओ क्या आपको पता था कि हवाई अड़े बिग जाएंगे क्या आपको पता था कि रेलवे स्टेशन बिग जाएंगे क्या आपको पता था सरकारी PSU सब बिग जाएंगी क्या आपको पता था कि टेलीफॉन की कंपनिया बिख जाएंगी L.I.C. बिख जाएगी बंदरगा बिख जाएगा क्या आपको पता था कि अगनी वीर वाली विवस्था आ जाएगी क्या आपको पता था कि आदी राद नोट बंदी हो जाएगी जब आपको नहीं बता था तो जैसे अगनी वीर की विवस्ता है हो सकता है वैसी विवस्ता हमारे खाकी बर्दी पहनने वालों के लिए ये लोग कर दें आप लोग ये चुनाओ संबिधान बचाने का है ये आप तो जान गए होंगे आज इस मौके पर हम संबिधान का दिया हुआ संबिधान और संबिधान मिलते हैं उसको बचाने की दड़ाई है जो हमें नहीं बचाने की दरौत है ये संबिधान हमारे लिए संजीवनी है इसलिए कभी जैसा कि समुद्र मंतन हुआ था उसी तरीके से इस बच संबिधान मंतन होने जा रहा है एक तरह बो लोग है जो संबिधान बदलना चाहते हैं और दूसरी तब इंडिया कज़बनना और समाजबादी लोग है जो बाबा सौब भीम्रो अमिरिकर जी का समिधान बचाना चाहते हैं इसने बचाएंगे आप लोग बीजेपी अटाओगे इसने महंगाई बढ़ाई के नहीं बढ़ाई और महंगाई केबल डीजल पेट्रॉल खाने के समान की तो बढ़ाई बढ़ाई है नौजबान जानते होंगे दस साल पहले आपकी मोटर स्टाइगल कितने रुपे की आती थी और आज मोटर स्टाइगल कितने की आ रही है बढ़ाई दोगना कर दिया के नहीं कर दिया आपके किसान भाई होंगे खाड बजार से लिये होंगे बढ़ाई खाड की बोरी से चोरी हो गई पहले कितने किलो होई और अब कितने किलो हो गई कभी कभी मैं सुसता हूं ये महंगाई और बूरी की चोरी कहां से सीखें होंगे तब हमें याद आता है पारले जी बिस्किट से सीखें ये लोग जो पुराने लोग हैं वो जानते होंगे पहले पारले जी का बिस्किट पाइर कितना बराता था और महगाई बढ़ी उन्होंने मुनाफ़ा नहीं कम किया तो बताव पैकेट कितना हो गया अब कितने का पैकेट आ रहा है याद अब बिजेपी बाले आ गए तो एक बिस्किट बाला पैकेट मिलेगा आपको एक बिस्किट बाला है मेंगाई इनों ने बढ़ाई के नहीं बढ़ाई ना केवल मेंगाई बढ़ाई है बल्कि हमारे किसान बाई जानते होंगे कि जब डिये पी लेने गए तो उन से जबर्दस्ती नेनो यूरिया खरिदबा दी किसान बाई जानते होंगे डिये पी तभी मिली जब नेनो यूरिया खरिदी और नेनो यूरिया बनाने वाले भारत छोड़के चले गए जैसे पहले कारोबारी देवपती भागे थे उसी तरीके से सुनने में आया है कि जिन्होंने नेनो यूरिया बनाई और ये कहा कि नेनो यूरिया जब खेतों पे डाली जाएगी सलसल में डाली जाएगी तो हमारे किसानों की पैदाबार बढ़ जाएगी पैदाबार तो बढ़ी नहीं हमारे किसानों की मदद हुई नहीं लेकिन नेनो यूरिया वालों ने पैसा कमाया और भारत छोड़कर के उद्देश पत्यों के जैसा भारत छोड़कर के भाग गए इसलिए हम आपको साब्दान करने आए हैं और ये भी बताने आए हैं कि याद होगा आपको राशन में नजाने क्या क्या दे रहे हैं बीजेटी वाले और अब राशन में क्या क्या मिलना है पहले से राशन में कतोती हो गई कर नहीं हो गई और हमारे गरीवों को भरपेट खाना में नहीं मिल पा रहा है राशन की गुरवक्ता भी खराब कर दी मात्रा तो खराब की की है लेकिन राशन की गुरवक्ता भी खराब कर दी इसलिए समाजवादी पार्टी और इंडिया गड़बंदन ने तै किया है कि आने वाले समय में सरकार बनने पर हमारे गरीबों कहे राशन की मात्रा बढ़ेगी और जिस तरीके से संपन लोग बड़े लोग बड़े शहरों में गुरवक्ता जिसकी अच्छी होती है और जो पॉस्टिक पैकेट का आटा है वो भी हम समाजवादी लोग अपने गरीमों को पॉस्टिक आटा के साथ-साथ डाटा फ्री दिलाने का काम करेंगे गरीबों को पॉस्टिक आता इसलिए राशन ज्यादा इसलिए कि उनके घर परिवार में भर पेट भोजन हो जाए उनका स्वाथ बेतर हो और डाटा इसलिए क्योंकि डाटा से याद कर सब कुछ चलना है डाटा के बिना हम लोग बहुत सारी चीजों की जानकारी हासल नहीं कर सकते हैं ये नौजमान जानते होंगे आउनलाइन पढ़ाई से लेकर के अगर कोई जानकारी हासल करना चाहता है तो डाटा अगर है तो हम उसकी जानकारी भी हासल कर सकते हैं ये जब मुबाइल आए तो याद हो आपको, इन्होंने फ्री डाटा दिया था, लेकिन जब सक्के हाथ में मुबाइल आगया, तो डाटा का भी पैसा बसूरना शुरू कर दिया है, इसलिए गरीमों को हाथा के साथ डाटा भी फ्री देने का खाम होगा है। हमारे बहुत सारे साथी हैं, जो जानते होंगे समय समय पे, इस सरकार में बहुत भेदवाब किया है, बहुत अन्याय किया है, बुल्लो जन लेकर के ड़़ाने का काम भी किया है, जूटे मुकद्दमे भी लगाए हैं, और जितने काम समाजवादियों ने अच्छे किये थे, जितने भी अच्छे काम के सब बार्दी जनता पार्टी ने खराब कर दिया। इसी जगे पर आजंगर में सबसे ज़्यादा गरीबों के लिए अम्बूलेंस चलाने का काम हुआ था। जब से समाजवादियों की सरकार गई इन्होंने हमारी एम्बूलेंस भी खराब कर दिया। जरकारी अस्पतालों के अलाबा दूसरे प्रैविट अस्पतालों में जाना पड़ता है जिसकी बज़े से हमारे गरीब के ऊपर और संकता आता रहा है। इसलिए जहां हमें स्वास की सेवाओं को बैतर करना है वहीं अपनी हम माताओं बेहनों को कहके जा रहे हैं। कुछ तो हमें यहां दिखाई दे रही हैं। कुछ और समा में होगी। कभी समाजवादियों ने समाजवादी पेंशन देना शुरू किया था। हम लोग जब 2017 के चुड़ाओं में और 2022 के चुड़ाओं में आपके बीच आये थे। तो कहा था कि समाजवादी पेंशन बढ़ा करके देंगे। तीन अजार, शेजार करने में एक काविक कहा था। लेकिन आप समाजवादी पार्टी इंडिया गडवन्न ने ते किया है कि दिल्ली में चार जून के बार जब सरकार बनेगी तो अपनी माताओं बहनों के एकाउंट में एक लाख रुपया भिजवाने का काम होगा। एक लाख इनके परिवार की मदद होगी। इनकी सम्वान का जीवन जी सकें। इसलिए एक लाख रुपय जीवार की मदद से होगा। और अपने साथियों करें कि मददी मंतल को बदनेगा ही। इसलिए मंतल को बदनेगा ही। तो जी इखार मीदीया मंतल में बदनेगा से हैं। इनका इतना ताना उनका रखा ही दाना है। उन्हें मिल्या का इतना पुस्ते जाते हैं। इसलिए मंत्री मंतल के साथ साथ मीडिया मंतल भी पदर जाएगा। और हमारे आपके दिए को विश्मियों के ना ही है। लेकिन इन मीडिया वालों का चारजिन आजादी का दिल है। इसलिए सब लोग मदद करो हमारे। सब लोग मदद करो। यह मान को चले कि आपके जोग अश्मियों के शितागे करेगा शरुपी को। यह मान को चले कि आजन गर अपना विपहर तोड़ेगा। यह आजन गर से समाज अजी का बहुत जहरा विश्चा है। इसलिए हम आपके कभी खोगने सकते हैं। और कभी खोगने सकते हैं। करना हम आपके कभी सोगने सकते हैं। झाल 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 हो बताओ इनों ने धोका दिया के नहीं दिया और धोका देते देते अब एक दूसरे को धोका दे रहे हैं एक दूसरे के पीशे पड़े हुए हैं इसलिए ये मौका हम लोगों को मिला है जहां पर हर जगह बीजेपी का सफाया होता जा रहा है हटती जा रही है बीजेपी तो तो बताओ, आप लोग भी अटा दोगे, सब मिलकर लोगे। करोगा आप सरोगी, पुराने हमारे क्राम्दिकारी साथी हैं। इनकी बदद करोगे आप लोगे। साइकिल चुना चिन सरी भूल जाओगे। साइकिल याद है आपको। और इन्होंने हमारे आपके साथ बहुत अन्याय किया है। हर इसतर पें न्याय हुआ है। नोकरी में न्याय हुआ है। न्याय जिदाने में न्याय हुआ है। भेदवाब हुआ है। और जितनी भी अच्छी योजनायती सब बंद कर दी। कईयों की नकल कर दी कईयों का नाम बदल दिया बताओ समाजवादी लोग थे इतना बड़ा लेफ्ट आप देते थे वो आज मी चलना होगा जिसके पास होगा इन्होंने नकल की उसकी और एक कैद दे दिया इतना सुटा बश्टाचारी बेहिमान बताओ इन्होंने सबसे पैसा पसूल लिया के नहीं पसूल लिया यह एलेक्ट्राइल बॉन्ड वाली बाद तो आपको समझ में आ गई होगी एक एक हजार करोर रुपए बसूल लिये 600 करोर रुपए बसूल लिये 500 करोर, 400 करोर और जिसने वैट्रीन लगवाई है हमें होगी उससे भी पैसा बसूल लिया के नहीं बसूल लिया और बजाद के जाओ पहले भुखार ठीक हो जाता था आज कर बताओ कितनी गोली लेनी पड़ रही है छेसो पचास में बताओ लेनी पड़ रही है पहले पांस सो एमजी की गोली में बुखाड ठीक होता था और आज कर कितने में हो रहा है छेसो पचास में बताओ कैसी सरकात चल रही है इसलिए साबधान रही है सब लोग और मदद करिए हम लोगों की और साइकल वालों की मदद करिए हमारे जो P.S.O. वाले हैं और हमारे तमाम साती हैं यहां पर 79,000 वाले होंगे सिक्षक भरती वाल बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन का तमाम हम आप लोगे समाधान करेंगे न केवल इनकी समस्यों का समाधान करेंगे बलकी जो मिलता है आशकार भेहनों को और ओर हमारे जो गामीडशित में हैं जो सही को लेकर और वेकर क superheroes हुए उनकी भी बदस करेंगे और पीएस्टियू आदमगर का सम्मान जनक उनका बेतन बराबर कराने का काम भी आने वाले समय में होगा इसलिए भेतवाब के खिलाप अन्ध्याय के खिलाप और इन भारति जन्ता Пार्टी जो जूटों की पार्टी है न केवल जूट अपने देशन बोलते हैं बलकि दुनिया के नहीं स्था ब्रह्मान के सबसे जूटा तल अगर कोई है तो भारति जन्ता पार्टी है